आज हम जानने वाले हैं झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में, यानी कि जेपीएससी में जो फॉर्म निकली है, ठीक ना, हाल ही में अभी जेपीएससी में फॉर्म निकाला है, ठीक, झारखंड सरकार ने। तो इसी के बारे में हम जानेंगे कि जेपीएससी में भरने के लिए क्या क्या योग्यताएं होनी चाहिए, कितने पैसे मिलेंगे और सारा डिटेल जानेंगे, ठीक। तो आइए बने रहिए। सबसे पहले हम जानते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, यानी कि फॉर्म भरने का फी और कब तक लास्ट डेट है, कब फॉर्म भरा जाएगा। तो देखिए, जनरल, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी को फॉर्म भरने के लिए फी लग रहे हैं यहाँ पे छः सौ रुपये, ठीक, प्लस बैंक चार्ज, छः सौ रुपये प्लस बैंक चार्ज, ये चीज़ जान लिए। और एस टी एस सी जो केवल झारखंड के हैं, केवल झारखंड के एस टी एस सी उम्मीदवारों को एक सौ पचास रुपये लगेंगे प्लस बैंक चार्ज, ठीक, ये चीज़ लगेंगे फॉर्म भरने के फी। देखिए यहाँ पे देखेंगे पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को कितने लग रहे हैं, पी डब्ल्यू डी यानी कि जो शारीरिक रूप से विकलांग है और विकलांगता का प्रतिशत होना चाहिए चालीस प्रतिशत, वैसे अगर कैंडिडेट हैं तो आपको फी जीरो रुपये लगेंगे, एक भी रुपये फी देने की नहीं है, ठीक। पेमेंट मेथड कैसा होगा आपका, ऑनलाइन होगा, ठीक। अब देखते हैं हम डेट, इंपॉर्टेंट तारीख। तो देखिए फॉर्म भरने की डेट क्या है, स्टार्टिंग डेट फॉर अप्लाइंग, यानी कि फॉर्म आवेदन की तिथि हो जाएगी आपकी पंद्रह फरवरी से स्टार्ट और लास्ट डेट रहेगा आपको फॉर्म भरने का पंद्रह मार्च। कितना बजे तक, ग्यारह बजे तक, ठीक, ग्यारह बजे, ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट तक, रात के ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पी एम तक, ठीक। अब देखिए पेमेंट करने की एक दिन ज़्यादा, यानी कि सोलह तारीख मार्च, सोलह मार्च तक आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं पेमेंट को, ठीक, पेमेंट पेमेंट कर सकते हैं। अब देखिए डेट फॉर prelims, यानी कि प्राथमिक एग्जाम आपकी कब होगी, तो वो हो जाएगी दो तारीख पाँचवें महीने में, ठीक, दो तारीख के पाँचवें महीने में आपकी प्राथमिक एग्जाम होगी, यानी कि prelims, पी टी जिसे आप बोलते हैं शॉर्ट में। और डेट फॉर मेंस एग्जाम, देखिए मेंस का भी यहाँ पर डेट दे दिया है इन्होंने, तो मेंस होगा फोर्थ वीक ऑफ सितंबर, यानी कि सितंबर महीने के चौथे सप्ताह में आपका एग्जाम हो जाएगा दो हज़ार इक्कीस में, ठीक, ये चीज़ हो गई मेंस। उसके बाद होता है इंटरव्यू, इंटरव्यू को डेट इन्होंने नहीं बताया है। अब देखिए एज लिमिट, यानी कि आयु सीमा आपकी हम बता दें, यानी कि एज लिमिट क्या होती है। तो देखिए आपकी उम्र कम से कम फॉर्म भरने के लिए कम से कम उम्र सीमा कितनी होनी चाहिए, इक्कीस साल, कम से कम आप इक्कीस साल के होने चाहिए, तभी तो आप एक जिला एक संभाल पाएंगे ना, एक थाना जिला, ठीक ना, ब्लॉक आपके अंडर में होगा। देखिए maximum age for general category, आप जनरल कैटेगरी से हैं तो अगर आपकी उम्र अधिक से अधिक कितनी होनी चाहिए, पैंतीस वर्ष, कितनी, पैंतीस वर्ष। अब देखते हैं अगर आप एस टी और एस सी मेल और फीमेल, यानी कि एस टी एस सी महिला एवं पुरुष है किसी भी कैंडिडेट, तो आपकी उम्र हो जाएगी चालीस साल, आप चालीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। देखिए मैक्सिमम एज किसके लिए, अगर आप ओ बी सी कैटेगरी में आते हैं, ठीक ना, तो आपकी एज लिमिट मैक्सिमम हो जाएगी सैंतीस वर्ष, ठीक। Maximum age limit for general E B C B C candidate के लिए अड़तीस साल, ठीक। और एज रिलैक्सेशन आपको दिया जाएगा एज पर रूल के हिसाब से। तो इतने एज लिमिट है और आपको काफ़ी एज लिमिट दे दिया है, इतना साल काफ़ी होता है। आप एक प्रशासन बनने के लिए इतना साल काफ़ी, यार पैंतीस साल कम होता है। पैंतीस साल के बाद तो अप्लाई ही नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से, अकॉर्डिंग टू मी, ठीक ना। मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ, अगर आप अप्लाई कर सकते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन पैंतीस वर्ष के बाद अप्लाई नहीं करें तो अच्छा है। अब देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, तो कैंडिडेट should pass degree, यानी कि आप कम से कम क्या होने चाहिए, आपको कम से कम ग्रेजुएशन किए होने चाहिए, यानी कि स्नातक बी ए किए हो, बी कॉम किए हो या बी एस सी किए हो, इनसे इनका कुछ मतलब नहीं। किसी भी आप संकाय से किए हो, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, ठीक ना, किसी भी से किए हो, पॉलिटिकल हो, चाहे हिस्ट्री हो, चाहे खोरठा हो, चाहे कुरमाली हो, चाहे किसी भी क्षेत्रीय भाषा में हो, आप बस एजुकेशन होने चाहिए डिग्री के, ठीक ना, यानी कि आप ग्रेजुएशन किए होने चाहिए। ये बात खत्म हो गई, केवल आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए। अब देख लेते हैं कौन कौन सी वैकेंसी और कितने पोस्ट हैं। देखिए यहाँ पे डी सी के लिए कितने पोस्ट हैं, यानी कि डेप्यूटी कलेक्टर के लिए, ठीक, डेप्यूटी कलेक्टर के लिए कितने पोस्टें हैं, चौवालीस पोस्टें हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि पुलिस सब इंस्पेक्टर के लिए कितने पोस्टें हैं, तो चालीस पोस्टें हैं। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट जो है कोऑर्डिनेटर के लिए कितने पोस्टें हैं, तो सोलह पोस्टें हैं। जेल सुपर जो है इसके लिए कितने पोस्टें हैं, दो पोस्टें हैं, ठीक ना। उसके बाद असिस्टेंट मल्टीपल कमिश्नर के लिए कितने पोस्टें हैं, तो पैंसठ पोस्टें, इसी में सबसे ज़्यादा पोस्टें हैं। उसके बाद झारखंड एजुकेशन सर्विस टू के लिए इकतालीस पोस्टें हैं। जूनियर जो रजिस्टर हैं उनके लिए कितने पोस्टें हैं, दस पोस्टें हैं। सारा पोस्टें मैं अभी बताऊंगा और डिटेल में भी बताऊंगा, टेंशन मत लीजिए। उसके बाद असिस्टेंट जो है इसके लिए कितने पोस्टें हैं, छः पोस्टें हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए दो पोस्टें हैं। प्लानिंग ऑफिसर के लिए आपकी नौ पोस्टें हैं। और यहाँ पे लास्ट हमारा आता है ये, इसके लिए कितने पोस्टें हैं, सत्रह, ठीक ना। प्रोबेशन के लिए सत्रह पोस्टें हैं प्रोबेशन ऑफिसर के लिए। अब हम आपको इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन एक बार दिखा देते हैं ताकि आपको कोई फेक ना लगे, ठीक ना। और सारा कुछ जब जब तक आप किसी भी चीज़ का नोटिफिकेशन नहीं देखते ना, तब तक आपको क्या है कि किसी भी चीज़ पे भरोसा नहीं करना चाहिए, चाहे कोई कितना भी कहे, क्योंकि क्या मांगता है, ज्ञान मांगता है सबूत, ठीक ना, विज्ञान मांगता है सबूत, प्रूफ। तो देखिए ये झारखंड द्वारा निकाली गई ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है, अधिसूचना, वो है झारखंड लोक सेवा आयोग रांची, ठीक ना, झारखंड की राजधानी रांची आपको मालूम ही होगी। अब देखिए यहाँ पे आप आसानी से पढ़ सकते हैं और सभी विवरणों को देख सकते हैं। चलिए मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देता हूँ। अभी तो मैंने पोस्ट बता दी और कितनी पोस्टें हैं वो भी बता दी। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो इम्पोर्टेंट मैं यहाँ पे आपको ग्रेड पे बता दूंगा और सैलरी बता दूंगा, ठीक। देखिए वेतननामा और देखिए उप समाहर्ता जो अभी मैंने बताया डी सी डेप्यूटी कलेक्टर, उसके लिए कितनी है तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ, ठीक। और ग्रेड पे कितना रहेगा चौवन सौ। सभी का उसी प्रकार है, सभी का, ठीक ना, सभी का देख सकते हैं उसी प्रकार है। बस यहाँ पे ग्रेड पे कुछ कम है। तीन पोस्टें जो लास्ट में आती हैं, इन तीनों को मैं बता दूं। ये जो तीन होती हैं, सहायक निदेशक सामाजिक सुरक्षा, ठीक ना, नियोजक प्राधिकारी यानी प्लानिंग ऑफिसर और प्रोबेशन अधिकारी, ठीक ना, प्रोबेशन ऑफिसर, इसके लिए ग्रेड पे है अड़तालीस सौ, छः सौ रुपये कम है इनसे, ठीक ना। बाकी सभी का चौवन सौ ग्रेड पे है। बस इतना ही यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। शैक्षणिक योग्यता मैंने बता दी, भारत के किसी भी ऑनलाइन आवेदन करने वाले भारत या राज्य सरकार, ठीक है, भारत सरकार या राज्य सरकार, विदेश के नहीं चलेगा, भारत या राज्य सरकार से आप कहीं भी किसी संस्थान से भी ग्रेजुएशन किए हैं, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उम्र की गणना, उम्र की गणना कब से की जाएगी ये जरूरी बात है, कब तक आपका इक्कीस साल हो जाना चाहिए ये भी जरूरी बात है, ठीक ना। देखिए तो इन्होंने बताया है राजभाषा विभाग संकल्प दिनांक पाँच दो दो हज़ार इक्कीस के आलोक में सैन्य असैन्य प्रतियोगिता परीक्षा हेतु उम्मीदवार की न्यूनतम उम्र सीमा गणना कब से हो जाएगी, एक मार्च दो हज़ार इक्कीस के अनुसार एक मार्च दो हज़ार इक्कीस तक आपकी उम्र इक्कीस साल हो जानी चाहिए, ठीक। यहाँ पे उम्र की बता दी, एक मार्च दो हज़ार इक्कीस तक आपकी उम्र इक्कीस साल तक हो जानी चाहिए। देखिए एवं अधिकतम उम्र की गणना एक छः सॉरी एक आठ दो हज़ार सोलह के आधार पर की जाएगी। मात्र कोटि के अभ्यर्थियों के लिए आयु की, अगर आप एस टी एस सी तभी आपको आयु की छूट मिलेगी, ठीक ना, और ओ बी सी आरक्षित उम्मीदवार में आएंगे तभी आपको आयु की छूट मिलेगी। ये सारा कुछ हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफिशियल सैंतीस वर्ष, अड़तीस वर्ष और चालीस वर्ष। यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। ई एक्स सर्विसमैन यानी कि जो भारत में ई एक्स सर्विसमैन क्या होता है कि अगर कोई व्यक्ति भारत में बोल रहे हैं झारखंड में तीन वर्ष तक काम किया है झारखंड सरकार के अंडरग्राउंड में, ठीक ना, झारखंड सरकार की नौकरी की है तीन साल तक, तब उसे पाँच साल आयु में छूट दी जाएगी। यानी कि पैंतीस साल आयु है तो यहाँ पे चालीस साल तक आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक। तीन साल आप काम किए हो झारखंड सरकार के अंतर्गत तभी होगा ये, ठीक। उसके बाद जो पी डब्ल्यू है यानी कि personal with benchmark disability P W D यानी कि विकलांगता शारीरिक रूप से, उन्हें दस साल की छूट मिलेगी, लेकिन उसके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए और सर्टिफिकेट में चालीस प्रतिशत वे विकलांग हो अपने शरीर का तभी उसे यह छूट मिल पाएगी, ठीक ना। तो पी डब्ल्यू डी को काफ़ी छूट मिलता है सभी फॉर्मों में। और अब मैं यहाँ पे आरक्षण का लाभ तो बता ही दिया। आप एक बार नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा, मैं नोटिफिकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और सारी कुछ जितने भी चीज़ें हैं ना वो सारा कुछ बता दूंगा। ये अत्यंत पिछड़ा वर्ग जाति फॉर्म के लिए आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, बना लीजिए। छः महीने या फिर एक साल तक काम दे देगा, एक साल से ज़्यादा पिछला है तो आप बना लीजिए, ठीक है ना, तुरंत बन जाएगा पंद्रह दिन के अंदर। यहाँ पे एक चीज़ बताया है इन्होंने, गौर करने की बात है तो मैं चलो बता देता हूँ। देखिए, वैसे पुरुष या अभ्यर्थी जिन्हें एक से अधिक विवाह किए हैं, अगर कोई पुरुष एक से अधिक विवाह किए हैं तो वे नियुक्ति के लिए पात्र नहीं है, वे फॉर्म नहीं भर सकते हैं। अगर कोई पुरुष एक से ज़्यादा महिलाओं के साथ विवाह विवाह किया है, ठीक ना, मैरिज किया है, तो वह फॉर्म नहीं भर सकता है। इन्होंने यहाँ पर साफ किया है। देखिए, वैसे पुरुष महिला अभ्यर्थी जिन्हें एक से अधिक जीवित पत्नी या पति हैं, यानी कि दोनों पत्नियां जीवित हैं, एक पत्नी मर गई तो चलेगा, लेकिन दोनों पत्नियां जीवित हैं तब ऐसी स्थिति में आप यहाँ पे फॉर्म नहीं अप्लाई कर सकते, क्योंकि प्रशासन है यार, एडमिनिस्ट्रेशन में कोई ऐसी गलती काम नहीं होगा, ठीक ना, तो आप समझ सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम बात करते हैं मेडल वगैरह की। आपका एक्सटर्नल यानी कि सर्टिफिकेट कैसा शो कर सकते हैं। अगर आप झारखंड सरकार से कोई भी चीज़ मेडल प्राप्त किए हैं तो अब यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं ऑनलाइन में। अगर आप भारत सरकार से भी किसी भी प्रकार का चीज़ जीते हैं या फिर मेडल प्राप्त किए हैं, ठीक है ना, प्रमाण पत्र प्राप्त किए हैं, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्म में डाल सकते हैं। अगर आप वर्ल्ड में यानी कि विश्व रिकॉर्ड बनाए हैं किसी भी चीज़ के लिए, खेल हो या फिर किसी भी चीज़ हो तो बनाए हैं, झारखंड सरकार, भारत सरकार या विश्व सरकार यानी कि विश्व वर्ल्ड रिकॉर्ड, तीनों में से किसी भी एक जगह पे बनाए हैं तो आप यहाँ पे उसका जो है स्कैन कॉपी अपलोड कर दें, उससे आपको काफ़ी छूट मिलेगी। ये सारी चीज़ें हो गई। अब हम आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा, तो ये सब चीज़ें तो बता ही देता हूँ। क्या है कि देखिए, अत्यंत पिछड़ा वर्ग हाइट, जो पुलिस उम्मीदवार फॉर्म भरना चाहते हैं, ठीक ना, देखिए यहाँ पे बताया गया पुलिस उपाध्यक्ष, जिला समादेष्टा, कार अधीक्षक एवं प्रोबेशन अधिकारी के लिए हाइट होनी चाहिए। आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए? एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। कितना? एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, यानी कि पाँच फुट पाँच इंच, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, पाँच फीट पाँच इंच होता है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर बराबर, ठीक। तो ये चीज़ हो गई, आपकी लंबाई होनी चाहिए। किनके लिए? जनरल और ओबीसी उम्मीदवारों के लिए। लेकिन अगर आप झारखंड के एस टी एस सी उम्मीदवार हैं तो आपकी लंबाई हो जाएगी एक सौ बासठ सेंटीमीटर, एक सौ बासठ सेंटीमीटर यानी कि लगभग पाँच फुट तीन इंच के बराबर होती है, ठीक ना। मैंने नेप टेप से काफ़ी इस सब चीज़ें की है तो मुझे मालूम है इन सब की चीज़ों के बारे में। अब देखिए यहाँ पे मैं बता दूँ, अनारक्षित पिछड़ा वर्ग महिलाओं के लिए जो जनरल और ओबीसी महिलाएं हैं उनके लिए हाइट होनी चाहिए पाँच एक सौ पचपन सेंटीमीटर। अगर हम लंबाई बोलें इसकी फीट में तो पाँच फुट एक इंच हो जाएगा।
और एस टी एस सी उम्मीदवार महिला जो है कैंडिडेट, उनके लिए हाइट होनी चाहिए एक सौ बावन सेंटीमीटर, यानी कि पाँच फुट से थोड़ा सा कम, क्योंकि पाँच फुट में एक सौ बावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होता है, एक सौ बावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होता है पाँच फीट, ठीक ना। तो इन्होंने कहा एक सौ बावन सेंटीमीटर, यानी कि पाँच फीट से थोड़ा सा कम, तो पाँच फीट रखिए, ठीक, लंबाई होनी चाहिए इन तीन पोस्टों के लिए, अभी मैंने बता दिया। और चेस्ट, चेस्ट यानी कि सीना की मैं बात करवा दूँ, ठीक ना, तो सीना यहाँ पे आपकी कितनी होनी चाहिए, सीना आपकी होनी चाहिए इक्यासी सेंटीमीटर जनरल और ओबीसी उम्मीदवारों के लिए, लेकिन एस टी एस सी उम्मीदवारों के लिए उनासी सेंटीमीटर, सेवेंटी नाइन, ठीक, सीना होना चाहिए बिना फुलाए, ठीक ना, ये नहीं फुला के नहीं, बिना फुलाए, ठीक, इक्यासी सेंटीमीटर जनरल उम्मीदवार और ओबीसी के लिए, और आपका जो एस टी एस सी है उनके लिए सेवेंटी नाइन। और इतना सीना तो होना ही चाहिए, अगर आप बॉडी सॉडी नहीं बनाते तो क्या आ जाएंगे पुलिस में यार, ठीक ना, ये चीज़ें हो गई। अब देखिए यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें बता देना चाहता हूँ और कि अगर आप एस टी एस सी महिलाएं हैं, ठीक ना, तो आपका चेस्ट का या फिर किसी भी महिला कैंडिडेट को चेस्ट नहीं मेजर किया जाएगा, चेस्ट का नाप नहीं लिया जाएगा, ठीक है ना, केवल पुरुष उम्मीदवार को ही चेस्ट का नाप लिया जाएगा। ये हो गई ये सारी चीज़ें। अब अगर आपको डिटेल में जानना है तो आप हमारे नेक्स्ट वीडियो देख सकते हैं, मैं जल्द ही लाने वाला हूँ। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, झारखंड के अन्य उम्मीदवारों को यह वीडियो शेयर कर दीजिएगा। झारखंड और भारत, पूरे भारत के उम्मीदवार यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन छूट झारखंड के उम्मीदवार को ही मिलेगा। Thank you for watching this video, bye bye, take care of your health and फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय। पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। धन्यवाद।